गुरनाम सिंह चढ़ूनी इसमें वो इन आरोपों का जवाब दें, आप अपनी सफाई दें, दूध का दूध पानी का पानी हो जाएगा। सारी मीडिया के अंदर रिपोर्ट्स है, अगर कोई बात कहीं सच्चाई है तभी तो ये बात सामने आई है। टेंटों में वो Congress के लोगों को मिल रहे हैं, जबकि किसान आंदोलन के दौरान कहा गया था किसी भी राजनीतिक दल को वो अपने मंच पर नहीं आने देंगे, अगर वो मंच पर आता है तो राजनीति छोड़ करके आए। और आज जिस प्रकार से ये लोग आकर के राजनीति सभी मिलकर के राजनीतिक दल नरेंद्र मोदी को हरा नहीं पाए, और आज इन भोले भाले किसानों को लेकर के टेंटों में छुप छुप करके उनसे मिलते हैं, रात के अंधेरे में उनको बुलाते हैं, उनसे डील करते हैं, उनसे पैसे की बात करते हैं, टिकटों की बात करते हैं। शर्म आनी चाहिए ऐसे तथाकथित किसान। गुरनाम सिंह चढ़ूनी का, जिनका पहले भी इतिहास इस प्रकार का रहा है, वो चुनाव लड़ चुके हैं, उनकी बीवी चुनाव लड़ चुकी है, और आज 10 करोड़ रुपए लेने की बात आ रही है और Congress की टिकट लेने की बात आ रही है। हमने शुरू से कहा है कि ये Congress द्वारा प्रेरित आंदोलन है, उसको उग्र रूप धारण करके किसी तरह अराजकता फैली जाए और भाईचारे के अंदर अपना Hindu Sikh इसको विवाद का जनरेट किया जाए, इसको एक प्रकार का इस प्रकार का आंदोलन खड़ा कर दिया जाए ताकि हरियाणा में अशांति का और अराजकता का माहौल फैल जाए।
पिछले दो महीने से जहां किसान आंदोलन चल रहा है और किसान सड़कों पर और दिल्ली के बॉर्डरों पर किसान बैठे हुए नजर आ रहे हैं, वहीं कहीं ना कहीं देर रात एक खबर आती है जिसमें जो Bharatiya Kisan Union के जो प्रदेश अध्यक्ष हरियाणा के गुरनाम सिंह चढ़ूनी, उन पर आरोप लगे हैं, जिसके बाद जो संयुक्त किसान मोर्चा की तरफ से उन्हें जो टीम से बाहर कर दिया गया और जो आने वाली मीटिंग है उसमें भी वो बाहर रहेंगे। हालांकि उन पर जो विपक्षी पार्टियां उनसे बातचीत मिलीभगत होने का और पैसे लेने का आरोप लगाया, जिसके बाद जो भाजपा नेता उनका क्या रिएक्शन है इस पर लेकर हमारे साथ Karnal से भाजपा नेता जगमोहन आनंद जी है, उनसे बातचीत करने का प्रयास करेंगे और जानने का प्रयास करेंगे कि वो उनका इस बात पर क्या कहना है। सर, क्या कहेंगे जो जो Bharatiya Kisan Union के प्रदेश अध्यक्ष जो हरियाणा के हैं गुरनाम सिंह चढ़ूनी, उन पर आरोप लगे हैं, संयुक्त किसान मोर्चा की तरफ से उन्हें बाहर भी कर दिया गया फिलहाल टीम के लिए और जांच कमेटी बिठाई गई उनकी तरफ से, तो उस पर आपका क्या कहना है?
देखिए, हम शुरू से कहते रहे हैं कि ये जो किसान आंदोलन है इसके पीछे एक बहुत बड़ी साजिश है, ये राजनीति से प्रेरित है। जिस प्रकार से आप देखें Congress के नेता जा कर के टोलों पर इनके धरनों में शामिल हो रहे हैं और एक प्रकार की राजनीतिक महत्वाकांक्षा के आगे गुरनाम सिंह चढ़ूनी का, जिनका पहले भी इतिहास इस प्रकार का रहा है, वो चुनाव लड़ चुके हैं, उनकी बीवी चुनाव लड़ चुकी है, और आज 10 करोड़ रुपए लेने की बात आ रही है और Congress की टिकट लेने की बात आ रही है। हमने शुरू से कहा है कि ये Congress द्वारा प्रेरित आंदोलन है, उसको उग्र रूप धारण करके किसी तरह अराजकता फैली जाए और भाईचारे के अंदर अपना Hindu Sikh इसको विवाद का जनरेट किया जाए, इसको एक प्रकार का इस प्रकार का आंदोलन खड़ा कर दिया जाए ताकि हरियाणा में अशांति का और अराजकता का माहौल फैल जाए। इस पर जिस प्रकार से चढ़ूनी ने खुद आकर के बयान दिए हैं कि पिछले दिनों का गांव कैमला के अंदर जो हमारी किसान महापंचायत थी, उस महापंचायत को अगर तो उसमें कुर्सियों की तोड़फोड़ की गई, जहां उनको निंदा करनी चाहिए थी इस कृत्य की, उन्होंने स्वयं आगे होकर के कहा कि हम इस प्रकार के कृत्य आगे भी करते रहेंगे। तो जिस प्रकार से चाहे वो रणदीप सिंह सुरजेवाला हो, चाहे कुमारी शैलजा हो, चाहे भूपेंद्र सिंह हुड्डा हो, उनकी जो मन में तड़फ है, जो उनको राजनीति के अंदर उनको जिस प्रकार से जनता ने उनको दरकिनार कर दिया है, Congress को आज जिस प्रकार से हरियाणा के लोगों ने हाशिए पर खड़ा कर दिया है, उस तड़फ के अंदर इस प्रकार के ये लोग चाह रहे हैं कि अब भोले भाले किसानों को ढाल बना करके और ऐसे तथाकथित किसान नेताओं को अपना आड़ के अंदर वो अपना जो सा अपना आंदोलन चला रहे हैं और ताकि इन भोले भाले किसानों को इस ठंड के अंदर उनको अपील नहीं करते। जब बात कहीं सिरे चलने लग जाती है, कोई बात वार्ता के अंदर आती है, तो ऐसे तथाकथित निशान जो किसान है इस प्रकार का उग्र आंदोलन उकसाने वाली बात करने लग जाते हैं ताकि ये आंदोलन लंबा चले, भोले भाले किसानों की जो ठंड में वो मृत्यु होती रहे और ये राजनीतिक रोटियां सेकते रहे। मैं इसकी निंदा करता हूँ। ऐसे किसान नेताओं से इन भोले भाले किसानों को बचना होगा, उनको समझना होगा, उनके हितों की रक्षा और सुरक्षा केवल एक ही व्यक्ति जो देश में निष्पक्ष रूप से अपना अब निस्वार्थ भाव से काम कर रहे हैं, नरेंद्र मोदी जी कभी भी ऐसा जमीन खोसने वाली बात या जमीनें ले लेंगी बड़े बड़े औद्योगिक घरानों को ले, किसान की जमीन कोई ले सकता है, बिल्कुल गलत बात है। और नरेंद्र मोदी ऐसा कानून कभी बना ही नहीं सकता जो किसानों का हित करे, देश के अन्नदाता का हित करे। किसान भाइयों को भी समझना होगा, किसान भाइयों को आगे आना होगा, इस अपना कानून को समझें, इस कानून की जो कमियां हैं उसके बाद बैठ करके वो डिस्कस करें, जो इसमें कमियां होंगी उसके लिए केंद्रीय नेतृत्व तैयार है, उसको हटाने के लिए तैयार है, उसमें संशोधन करने के लिए तैयार है। लेकिन ऐसे तथाकथित किसानों को, भोले भाले किसानों को बचना होगा ऐसे तथाकथित किसान नेताओं से।
जगमोहन जी, जो जिनकी तरफ से आरोप लगाए हैं काका जी, जो नेता हैं वो संघ से जुड़े उनका बैकग्राउंड है और कहीं ना कहीं ये बात भी निकल कर सामने आ रही है कि जो उन पर आरोप लगाए जा रहे हैं, राजनीति की जा रही है, किसान आंदोलन को तोड़ने की बात की जा रही है।
देखिए, भारतीय जनता पार्टी ने कभी भी किसान आंदोलन को तोड़ने की कोशिश नहीं की। हमेशा हमने वार्तालाप का रास्ता अपनाया, बातचीत का रास्ता अपनाया है। हम आज भी आग्रह कर रहे हैं, अगर गुरनाम सिंह चढ़ूनी इसमें वो इन आरोपों का जवाब दें, आप अपनी सफाई दें, दूध का दूध पानी का पानी हो जाएगा। सारी मीडिया के अंदर रिपोर्ट्स हैं, अगर कोई बात कहीं सच्चाई है तभी तो ये बात सामने आई है। टेंटों में वो Congress के लोगों को मिल रहे हैं, जबकि किसान आंदोलन के दौरान कहा गया था किसी भी राजनीतिक दल को वो अपने मंच पर नहीं आने देंगे, अगर वो मंच पर आता है तो राजनीति छोड़ करके आए। और आज जिस प्रकार से ये लोग आकर के राजनीति, सभी मिलकर के राजनीतिक दल नरेंद्र मोदी को हरा नहीं पाए, और आज इन भोले भाले किसानों को लेकर के टेंटों में छुप छुप करके उनसे मिलते हैं, रात के अंधेरे में उनको बुलाते हैं, उनसे डील करते हैं, उनसे पैसे की बात करते हैं, टिकटों की बात करते हैं। शर्म आनी चाहिए ऐसे तथाकथित किसानों को।
किसानों का कहना है कि जो वो तो सभी पार्टियों को वहाँ पर बुला रहे हैं और उनका कहना है कि जो भी किसान वहाँ जो नेता आएगा अपनी झंडी उतार कर वहाँ पर आए। उनका तो कहना है कि जो भाजपा और जेजेपी के नेताओं को भी वो बुला रहे हैं, लेकिन वो आ नहीं रहे।
नहीं, देखिए, बिल्कुल किसी ने भारतीय जनता पार्टी के और जेजेपी के नेताओं को तो ऐसे तथाकथित किसानों ने आने नहीं दिया। उनके लिए आंदोलन करा कि इनकी गाड़ियों को रोको, इनको तोड़फोड़ करो, इनको घुसने मत दो। गाँवों में इस प्रकार के उन्होंने बोर्ड लगाने की कोई अपना जो एक साजिश रची है कि इनको घुसने ना दो। कहाँ पर बुला रहे हैं? हम लोग तो बातचीत के लिए उनको केंद्रीय नेतृत्व हमारा बार बार बुला रहा है, प्रदेश नेतृत्व बार बार बुला रहा है, माननीय मुख्यमंत्री जी ने किसान नेताओं से लगातार कई दौर की बातचीत की है, लेकिन ये एक प्रकार का गुमराह किया। देखिए, जो सत्ता पक्ष होता है उसके लिए ये लोग राजनीतिक रोटियां सेकने के लिए, ताकि कुल बारह तेरह सौ वोट आए हैं इनके अपना गुरनाम सिंह चढ़ूनी के। सरपंची का चुनाव तक यह व्यक्ति नहीं जीत सकता। और आज भोले भाले किसानों की आड़ के अंदर इस प्रकार का जो तथाकथित किसान नेता बनने का एक जिस जो उसकी राजनीतिक महत्वाकांक्षा है वो आज जब सबके सामने आ गई है। बात अगर किसान आंदोलन बुलाएंगे, चाहे किसी को भी बुलाएं, हम लोग जाएंगे, हम लोग अपनी बात बीच में रखेंगे, लेकिन हम चाहते हैं कि आंदोलन शांतिपूर्वक रखे, भाईचारा सबसे पहले कायम रहना चाहिए। भाईचारा होगा, राजनीतिक राजनीतिक दल बनेंगे, टूटेंगे, सरकारें आएंगी जाएंगी, लेकिन हम लोगों का जो भाई भाईचारा है वो भाईचारा कायम रहे। सबसे आज हरियाणा प्रदेश में सबसे ज़्यादा प्राथमिकता इस चीज़ की है।
तो हमारे साथ भाजपा नेता जगमोहन आनंद थे। उन्होंने कहा कि जो किसानों को फिलहाल गुमराह करने का काम जरूर किया जा रहा है विपक्ष के द्वारा या जो इस तरह के नेता हैं उनके द्वारा उन्हें गुमराह किया जा, जा रहा है। और जो पहले कैमला में जो कांड हुआ था उसमें भी जो गुरनाम सिंह चढ़ूनी के द्वारा बयान दिया गया था, जिसके बाद जो किसानों ने ये पूरा काम किया था। तो कहीं ना कहीं अब राजनीति इसमें गर्माती हुई नजर आ रही है। देखने वाली ये बात होगी कि जो जांच कमेटी बनाई गई है किसान संयुक्त किसान मोर्चा की तरफ से, उसमें क्या निकल कर सामने आता है और जो किसान आंदोलन किस ओर अपना रुख लेता है। Karnal से विकास महिला, पंजाब केसरी टीवी, Karnal.